हेलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चैनल आज हम स्वासत से जुड़ी बातों में भूख बढ़ाने के कुछ घरेलू उपाय के बारे में बात करते हैं लेकिन इससे पहले मैं एक बार आपको याद दिला दूँ अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली का हर संकेत बहुत अहम होता है इıs में भूख न लगना भी शामिल है यूँग तो भूख न लगना एक बहुत सामान्य लक्षन है लेकिन यह किड्नी फेल होने से लेकर कैंसर तक के संकेत देता है भूख न लगने या कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होने के कई कारण हो सकते हैं जिन में कब्ज पेट में वाइरस पाचन संबंधी रोक या गलत तरह का खान पान गलत समय पर खाने पीने की आदत शामिल हैं लंबे समय तक भूख न लगने की इस्थती को डॉक्टरी भाषा में एनो रेक्सिया कहा जाता है इसके मेडिकल या मनोवज्यानिक कारण भी हो सकते हैं भूख न लगने के संकेत जैसे खाने के प्रती उत्सहा की कमी, खुराक कम होना यानि पेट सामान्य से जल्दी भर जाना और खाते समय ठकान महैसूस होना, खाना आधा छोड़ कर उठ जाना, मनपसद चीन जो को भी नहीं खाना, चबाने और निगलने में परेशानी या ख खाते समय उबकानी आना, आम तोर पर भूख न लगने की समस्या, शरीर अपने आप ठीक कर लेता है, जो लोग घर या ओफिस में लंबे समय तक बैठे रहते हैं, या शरीरिक रूप से कम सक्रिय रहते हैं, उन्हें अमूमन भूख कम लगती है, ऐसे लोग जिस दिन थोड समपर करें, इसलिए बहुत जरूरी है भूख पर ध्यान देना, भूख में अचानक या धीरे-धीरे कमी होना कई संकेत देता है, इसके पीशे तनाव भी हो सकता है, या निमोनिया, हेपेटाइटेस, लीवर में सूजन, या जलन, एट्स, किडनी, कैंसर का लक्षन हो सकता है, भूख की कमी कई तरह के पाचन रोग की और इशारा करती है, जैसे कोलाइटेस, कोलन कैंसर, क्रोन रोग या सिलिएक रोग, भूख बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी है रोज व्यायाम और अनुशासित जीवन शेली, व्यायाम करने वालों को कभी भूख की कमी नहीं ह खाना खाने का वक्त और मात्रा निर्धारित करें, ठीक से पालन करने पर शरीर इतना आदी तो हो जाता है कि वक्त होने पर खुद ही भूख के संकेत देने लगता है, कहते हैं खाना पहले आँखों से खाया जाता है, यानि डेश की सजावट उसे खाने के लिए प्रेरित क करती है, इसलिए ठाली को सजा कर ही पेश करना चाहिए, तरह तरह की चीजें शामिल कर उसको रंग बिरंगी बनाना चाहिए, और नरम चीजें खाएं, जैसे खिचडी, हलवा, दही, आइस क्रिम, जिने ज़्यादा चबाना नहीं पड़ता या बिना चबाए खाया जा सकत है, जो लोग गले की समस्या के कारण नहीं कुछ खा पाते हैं, वे मिनरल वाटर या नीबू पानी की मदद ले सकते हैं, साथी ठाली छोटी रखें, कई लोग बड़ी ठाली और धेर सारे व्यंजन देखकर सहम जाते हैं, साथी भूख बढ़ाने वाली चीजों का सेवन कर जैसे सेव का जूस, करोंदे का रस, मूली, हराधनिया, अजवाइन और काला नमक, इलाइची, इमली, और दिमाग का हाइपो थैले मास वाला हिस्सा ही भूख को नियंतरित करता है, इस हिस्से को जागरित बनाए रखने के लिए प्रणायाम जरूर करें, और यदी इतना क करने के बाद भी भूख नहीं लगती, तो डॉक्टर को दिखाएं, बाजार में भूख बढ़ाने का दावा करने वाली कई टॉनिक उपलब्ध हैं, लेकिन डॉक्टर की सलहा पर ही इन्हें लेना चाहिए, भूख न लगने के कई कारण हो सकते हैं, डिप्रेशन, हर्मोनल असंतुलन, कोई गंभीर बिमारी या भोजन विकार हो सकते हैं, अगर भूख को बहतर कर स्वस्थ जिंदगी का आनंद लेना चाहते हैं, तो घरेलू उपाय में अजवाइन का इस्तमाल कर सकते हैं, इसके लिए एक चमच अजवाइन और एक गलास गुनगुना पानी चाह भूख बढ़ाने के लिए अद्रक का भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसके लिए चमच का एक चोथाई धनिया पौडर, आधा चमच अद्रक पौडर और 100 ml पानी चाहिए, धनिया और अद्रक पौडर को मिला लें, अब पानी में इस मिस्रण को तब तक गर्म करें, जब तक पा अद्रक एंटी इंफ्लेमेंटरी, एंटी हाइपर, क्लुकोज, सेंसिटाइजिंग वा इस्टी इमुलेटरी गुणों से समर्द होता है, यह गैस्ट्रो इंस्टेटाइनल ट्रेक पर परफावी रूप से काम करता है, भूख लगने के तरीके के रूप में अद्रक का इस इसके साथ ही आप इमली का भी इस्तमाल कर सकते हैं, इमली को कुछ घंटों के लिए पानी में भिगो दें, स्वाद के लिए पानी में नमक और काली मिर्च मिलाएं, पानी को अच्छी तरह शान कर पिएं, रोजाना इसे एक बार पी सकते हैं, यह पाचन तंत्र में सुधा लाती है और भूख को बढ़ावा देती है इमली में विटामिन B1 यानि थियामिन पाया जाता है जो भूख बढ़ाने में मदद कर सकता है इसके अलावा धनिया पत्ते का भी इस्तमाल कर सकते हैं ग्राइंडर में धनिय की पत्तियां और पानी डालकर जूस बना लें अब इस जूस को खाली पेट पीएं समस्या के दनों में रोजाना सुबह इस जूस को पी सकते हैं भूख बढ़ाने के उपाय के रूप में धनिय का प्रयोग किया जा सकता है लंबी समय से धनिय का इस्तमाल भारतिय विंजनों में किया जा रहा है इसकी पत्तियां इंटी इंप्ले जहद मिलाएं फिर जूस को हलका ठंडा करके पी सकते हैं इस बात का ध्यान रखें कि अनार ताजा होना चाहिए हर दिन एक गिलास जूस पी सकते हैं अनार एक गुणकारी फल है जो एंटी ऑक्सिदेंट और विटामिन से समर्द होता है पाचन स्वास्त के लिए अनार बह किया जा सकता है दरसल यह बिटामिन सी और गैस्ट्रो प्रोटेक्टे गुणों से समर्द होता है यह पाचन स्वास्त को ठीक करता है और इम्म्योन सिस्टम को मजबूत बनाने का काम कर सकता है बुख बढ़ाने की दवा के रूप में आवले के रस का सेवन कर सकते हैं और इसके साथ ही बूख बढ़ाने के लिए नीबू का इस्तमाल कर सकते हैं, एक गलास गुनगुने पानी में आधा नीबू निचोड लें, रोजाना खाली पेट इसका सिवन करें, बूख बढ़ाने की दवा के रूप में नीबू का प्रयोग किया जा सकता है, नीबू विटाम के रूप में नीबू को इस प्रकार आप जरूर इस्तमाल कर सकते हैं, और आमतर पर वयसकों और बच्चों में भूख बढ़ाने के लिए विटामिन B का उपयोग किया जाता है, विटामिन B कॉम्पलेक्स अमुह में किसी भी विटामिन की कमी होने से पाचन संबंधी दिक पत्तेदार हरी सबजियां व बिन्स आदी विटामिन B के अच्छे श्रोथ हैं, व्यस्त जीवन शैली में भूख न लगने की समस्या किसी को भी हो सकती है, लेकिन इसे नजर अंदाज नहीं किया जाना चाहिए, और भोजन समय पर करना चाहिए, भोजन समय पर न करने से भ और अपने दैनिक आहर में हरी सबजियां व फलों को जरूर शामिल करें, दिन की शुरूआत फ्रूट जूस से कर सकते हैं, फाइबर, युक्त खाद समागरी जैसे केले आदी का सेवन जरूर करें, भोजन करते समय ध्यान खाने पर ही होना चाहिए, और पाचन क्रिया को मजबूत बनाने और भूख पढ़ाने के लिए योगासनों की मदद ले सकते हैं, जैसे सूर्य नमस्कार, कपाल भाती, प्रणायाम, और भूख न लगने की समस्या से निजात पाने के लिए काली मिर्च का उपयोग कर सकते हैं, काली मिर्च एक कारगर दवा के रुप में क चाय बनाने के लिए पैन में एक कप पानी को गर्म होने के लिए रखें, इसमें अद्रक, चाय पत्ती और काली मिर्च डाल कर चार-पांच मिनट तक अच्छी तरह खौलाएं, अब चाय को शान लें और स्वादानुसार शहद मिलाकर धीरे धीरे पीएं, इसके अलावा चमच सौफ के बीज और आधा चमच मेथी के दाने कुछ मिनट तक अबालें, स्वाद के लिए आधा चमच शहद मिला सकते हैं, अब इसे शाने और चाय की तरह धीरे धीरे पीएं, इस चाय को दिन में एक या दो बार पी सकते हैं, इस तरह से भूख बढ़ाने के लिए आ मावला, अद्रक, सौफ, काली मिर्च, इलाइची, अजवाइन, इमली, अनार, धनिया, पत्ता और नीबू ये सभी भूख बढ़ाने में आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन इन बातों का ध्यान जरूर रखें कि अगर घरेलू उपचार के दोरान अगर किसी को मतली, जैसे लक्षन दिखते हैं, या तो इसका इस्तमाल बन कर दें, और अगर कोई घरेलू न उसका कोई सकरात्मक प्रभाव नहीं दे रहा है, तो जरूर डॉक्टर से संपर्क करें, तो फ्रेंड इस तरह से स्वास्त से जुड़ी इतनी ही बातें, और बातें हम मेरे आने वा वीडियो पर करेंगे, तब तक के लिए प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को पर प्रेस करें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके.